हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम कम तेल में एक कप बेसन से हेल्दी सब्जियों से भरपूर नया नाश्ता बनाएंगे, जिसे आप सुबह के नाश्ते में, हल्के फुल्के लंच या डिनर में भी बना सकते हो। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और ऐसे ही नई रेसिपी के लिए प्लीज़ आप बेल आइकन बटन को प्रेस करें। तो चलिए बनाते हैं। तो उसके लिए मैंने मीडियम मिक्सचर जार ले लिया है, उसमें हम एक कप बेसन, तो बारीक वाला ही बेसन लिया है। मिक्सचर जार में अगर आप ये बैटर बनाओगे तो कुछ ही सेकंडों में बनके तैयार हो जाएगा। साथ में हम उसमें एक चौथाई कप सूजी, तो उपमा या शीरा के लिए जो यूज़ करते हैं वही मैंने डाल दी है। एक टीस्पून जितना नमक, एक चौथाई टीस्पून जितनी हींग डालेंगे और साथ में एक चौथाई टीस्पून जितना हल्दी पाउडर और एक कप पानी डाल के हम उसे थोड़ी सेकेंडों के लिए चर्न कर लेंगे। तो हमारा स्मूथ सा बैटर तैयार है। तो एक ही मिनट भी नहीं लगा और बैटर तैयार हो गया। इसे हम एक बाउल में निकाल देंगे और मैं इसे ढककर 10 मिनट के लिए साइड में रख दूंगी। तब तक हम जो हम ये नाश्ता बना रहे हैं उसके लिए Stuffing बनाना है, वो भी बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाएगा। तो एक बाउल ले लेंगे, उसमें आधा कप कद्दूकस किया हुआ गाजर, आधा कप बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, आधा कप बारीक कटा हुआ प्याज। तो प्याज अगर आप नहीं खाते हो तो पत्ता गोभी ज़्यादा ले लीजिए। तो मैंने इधर आधा कप प्याज और आधा कप बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी लिया है। अगर प्याज नहीं खाते हो तो एक कप पत्ता गोभी आपको लेना है। एक से दो टीस्पून अदरक मिर्ची का पेस्ट डाल के मिक्स कर देंगे। तो ये जो सब्जियां है इसमें अभी हम नमक डालेंगे तो पानी निकलेगा, तो आपको अभी नमक नहीं डालना है। जब नाश्ते को आपको बनाना है तभी नमक डालें। एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ धनिया और 100 ग्राम पनीर हम कद्दूकस करके डाल देंगे। तो आप चाहे तो पनीर और चीज़ दोनों मिक्स भी कर सकते हो या अकेला पनीर या चीज़ भी ले सकते हो, पर पनीर से ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी बन जाएगा। तो अगर आप डाइट कर रहे हो, अगर आपको ये खाना है तो बेसन और साथ में ये सब्जियां पनीर बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता बनेगा। अच्छे से मिक्स कर देंगे और अभी मैं तुरंत ही ये नाश्ता बनाने वाली हूँ, तभी ही मैं उसमें सारे मसाले डालूंगी। तो ये मिक्सचर आप बनाकर रेडी करके रेफ्रिजरेटर में रख सकते हो। जब बनाना है तब उसमें आप एक टीस्पून आमचूर पाउडर, एक टीस्पून से थोड़ा ऊपर chat masala या फिर स्वाद के अनुसार chat masala डालिए, आधा टीस्पून नमक, आधा टीस्पून काला नमक, दोनों आप कंबाइन करोगे तो बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा।
और साथ में एक टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट देगा और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अब ये मुझे रोल बनाना है, तभी ही मैंने सारे मसाले सब्जियों में डाले हैं, इसे साइड में रख देंगे। और बैटर 10 मिनट के बाद आप देख सकते हो बढ़िया सा हो गया है। तो मेजरिंग के हिसाब से ही ले, आप कप का मेजरिंग अगर आपके पास नहीं, कोई बाउल लेके भी सेम मेजर से आप बना सकते हो। अभी हम डोसा तवा गरम कर लेंगे, आप चाहे तो आयरन वाला रोटी का तवा भी ले सकते हो, बाद में मैं उसकी भी प्रोसेस आपको बताऊंगी। तो एक बार आपका तवा गरम हो जाए, पानी छिड़क के एक बार चेक कर लीजिए। गैस की फ्लेम स्लो करके एक लेडल जितना बैटर डाल के अंदर से बाहर ऐसे आप डोसा जैसा बनाते हो उसी हिसाब से बना लीजिए। और अभी हम गैस की फ्लेम मीडियम हाई साइड कर लेंगे, थोड़ा सा ऊपर से तेल छिड़क देंगे ऐसे, और हम एक मिनट के लिए इसे होने देंगे। ऊपर से थोड़ा ऐसे ड्राई हो जाए तब हम उसमें जो हमारा Stuffing बना के रखा है वो ऊपर ऐसा फैला देंगे। और Stuffing फैलाने के बाद गैस की फ्लेम मीडियम हाई ही रखकर दो मिनट के लिए और होने देंगे। तो पहले एक मिनट आप ऐसे ही होने दें, बाद में Stuffing डाल के उसे दो मिनट और होने दीजिए और तीन मिनट में आपका ये नाश्ता है वो बनके तैयार हो जाएगा। आप इसे रोल कर लीजिए। अगर आपको और थोड़ा ब्राउन करना है तो एक से दो मिनट के लिए और होने दे, नहीं तो आप ऐसे इसे फोल्ड कर दीजिए और ये नाश्ता तैयार है। तो मैं इसे डायरेक्ट ही ऐसे मैंने इसे निकाला है, बाद में भी आप उसका रोल बना सकते हो। अगर आप रोटी के तवे पर भी बना रहे हो तो थोड़ा मोटा वाला हो तो वही आप ले लीजिए और बड़ा हो तो ज़्यादा अच्छा है। तेल से थोड़ा हम उसे ग्रीस करके लगा देंगे और उसमें भी एक लेडल फुल जितना बैटर डाल के अंदर से बाहर जैसे आप डोसा फैलाते हो ऐसे फैला दीजिए। ऊपर से थोड़ा एक मिनट के लिए मैंने इसे मीडियम हीट पे होने दिया, ड्राई हो गया। थोड़ा सा ऊपर से तेल छिड़क देंगे, अच्छे से लगा देंगे। और अभी जो Stuffing हमने रेडी किया है वो पूरे ऐसे चीले पे आ जाए ऐसा हम फैला देंगे और हम एक मिनट से दो मिनट के लिए और होने देंगे। तो ये जो तवा है वो थोड़ा पतला रहता है तो Stuffing को कुक होने में सिर्फ एक से दो मिनट ही लगेगा। अगर आप डोसा का तवा ले रहे हो तो उसमें थोड़ा टाइम लग सकता है। और अभी दो मिनट मैंने टोटल होने दिया अभी, और आप देख सकते हो आसानी से ये सेपरेट हो जाएगा क्योंकि हमने ग्रीस करके ही फैलाया था ये हमारा चीला या डोसा। तो देख सकते हो बढ़िया सा तैयार है। ऐसे हल्का गोल्डन और क्रिस्पी हो जाए हम इसके रोल करेंगे। तो थोड़ा गर्म रहता है, आपको ध्यान से ऐसे रोल कर लेना है। रोल करने के बाद आपको उसके पीसेस आप चाहे तो तवे पर कर सकते हो, पर मैं इसे थोड़ा नीचे उतार लूँगी और बाद में भी आप इसके कट कर सकते हो।
इसी तरीके से आपको दूसरे चीले भी बनाने हैं। आप देख सकते हो एकदम क्रिस्पी सा बेसन का डोसा Stuffing वाला भी बोल सकते हो और बहुत ही बढ़िया सा तैयार हो गया। तो ऐसे मैंने दो बना लिए हैं। आप चाहे तो जो आगे वाला थोड़ा गोल्डन ब्राउन जैसा किया है ऐसा भी कलर आप आने दे सकते हो। तो मैंने दो बना लिए, गर्मा गर्म है तभी ही हम उसके ऐसे पीसेस कर लेंगे। और मैंने एक साथ दो तवे रखे हैं, एक नॉन स्टिक रखा है, एक रोटी वाला रखा है। तो आपको ये जल्दी से नाश्ता आपका बनके तैयार हो जाएगा। तो ये बेसन का डोसा आप बोल सकते हो तैयार है। और इसे हम एक डोसे को तीन उसके पीसेस कर लेंगे। और आप देख सकते हो कलरफुल, बहुत ही टेस्टी, हेल्दी डाइट में या बच्चों के लिए भी प्रोटीन से भरपूर ऐसा नाश्ता अगर आपने कभी नहीं बनाया तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो गर्मा गर्म ही हम इसे सर्विंग प्लेट में, अगर आप डाइट कर रहे हो तो हरी चटनी के साथ, बच्चों को टमाटो केचप के साथ, बच्चों के लिए आप चाहे तो जब ये थोड़ा सिक जाए तब थोड़ा चीज़ भी ऊपर कद्दूकस करके डाल सकते हो। तो आप देख सकते हो बढ़िया सा बेसन का नाश्ता तैयार हो गया है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और रेसिपी एक बार ट्राई करके मुझे कमेंट में बताएं कि आपको ये बेसन, एक कप बेसन का नए नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching.